अब होगी इलेक्ट्रिक से खेती। जी हां, आपने बिल्कुल सही सुना। अब हम कर सकेंगे बिजली से खेती एवं पा सकते हैं दोगुनी उपज मात्र पंद्रह दिनों में। तो दोस्तों, आपको यह सुनकर बहुत सोक्ट लग रहा होगा, लेकिन वैज्ञानिकों ने अब इलेक्ट्रिक soil को विकसित कर लिया है एवं यह दावा भी किया है कि eSoil की मदद से फसल की उपज को पंद्रह दिन के अंदर दोगुना किया जा सकता है। तो आइए जानते हैं क्या है eSoil और इसमें ऐसा क्या है जिससे फसल पंद्रह दिनों में दोगुनी हो जाती है। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक कर ले एंड इसी प्रकार इंफॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकॉन को प्रेस कर ले, ताकि जब भी हम इस प्रकार की इंफॉर्मेटिव वीडियो लाएं तो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल सके। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। वैज्ञानिकों ने अब इलेक्ट्रॉनिक मिट्टी यानी eSoil को विकसित कर लिया है। उनका दावा है कि यह मिट्टी खेती के क्षेत्र में बड़ा बदलाव ला सकती है। इसे विकसित करने वाली स्वीडन की लिनकोपिंग यूनिवर्सिटी के वैज्ञानिकों का दावा है कि eSoil की मदद से मात्र पंद्रह दिन के अंदर फसल की उपज को दोगुना किया जा सकता है। पीएनएस जर्नल में पब्लिश रिसर्च रिपोर्ट के मुताबिक eSoil के जरिए अब शहरों में भी खेती की जा सकेगी। खराब मौसम के बावजूद खेती संभव होगी। लिंकोपिंग यूनिवर्सिटी की एसोसिएट प्रोफेसर एलेनी ने इस मिट्टी का प्रयोग जौ के पौधे पर किया, जिसमें चौंकाने वाले नतीजे सामने आए हैं। जानिए क्या है eSoil और इसमें ऐसा क्या है जिससे फसल पंद्रह दिन में दोगुनी हो गई। क्या है इलेक्ट्रॉनिक मिट्टी? वैज्ञानिकों का दावा है कि उन्होंने इस तरह की मिट्टी विकसित की है जो सामान्य मिट्टी से ज्यादा उपजाऊ है। इसमें पौधे तेजी से बढ़ते हैं। वैज्ञानिकों ने मिट्टी को ऐसे तैयार किया है जिससे उनमें बिजली प्रवाहित करके खेती के लिए इस्तेमाल किया जा सके। इसे उन्होंने इलेक्ट्रॉनिक मिट्टी का नाम दिया है। रिसर्च से जुड़े शोधकर्ताओं का मानना है कि दुनिया की आबादी तेजी से बढ़ रही है। दुनिया जलवायु परिवर्तन से गुजर रही है। भविष्य में खेती के मौजूदा तरीकों से फसल उगाना पर्याप्त नहीं होगा। ऐसे में ये तरीके काफी कारगर साबित होंगे। कैसे किया प्रयोग? वैज्ञानिकों ने इलेक्ट्रॉनिक मिट्टी का प्रयोग जौ के पौधे पर किया है, जिसमें विद्युत का प्रयोग रूट सिस्टम पर किया गया है। इसका प्रयोग पानी में पौधों को उगाने की विधि पर किया गया है, जिसे Hydroponics कहते हैं। Hydroponics पौधों को उगाने का वो तरीका है जिसमें पानी की बहुत कम जरूरत होती है। वैज्ञानिकों ने दावा किया है कि जौ, हर्ब और कुछ सब्जियों को पहले ही इस विधि से उगाया जा रहा है।
रिसर्च में शोधकर्ताओं ने साबित किया है कि जौ को न सिर्फ इस विधि के जरिए उगाया जा सकता है, बल्कि इलेक्ट्रिकल स्टिमुलेशन के जरिए उनकी बढ़त पर भी सकारात्मक असर डाला जा सकता है, यानी उनकी ग्रोथ को बढ़ाया जा सकता है। कैसे बनाई गई इलेक्ट्रॉनिक मिट्टी eSoil को सेल्यूलोज से बनाया गया है। ये एक बायोपॉलीमर है जिसमें इलेक्ट्रिकल स्टिमुलेशन गुजारा गया। रिसर्च में सामने आया कि यह बहुत कम एनर्जी का इस्तेमाल करती है और इससे हाई वोल्टेज का खतरा नहीं होता है। शोधकर्ताओं का कहना है कि नई स्टडी ने हाइड्रोपोनिक तकनीक से खेती को बढ़ावा देने के लिए नए रास्ते खोले हैं। इस रिसर्च की मदद से फसल की उपज का दायरा बढ़ाया जा सकेगा। हो सकता है कि यह फूड सिक्योरिटी का बहुत बड़ा हल न दे पाए, लेकिन ऐसी जगहों के लिए बड़ी राहत देने वाली तकनीक बनेगी जहां का वातावरण खेती करने लायक नहीं है या फिर खेती करने लायक प्राकृतिक मिट्टी नहीं है। तो दोस्तों, कैसा लगा आपको ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताएं एंड साथ ही ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए हमारे channel AK247 Academy को सब्सक्राइब कर बेल आइकॉन प्रेस कर ले।